फ्रेंड्स, workout खत्म होने के बाद आपको क्या चीजें करनी चाहिए जिससे कि आपकी मसल ग्रोथ तेज हो जाए और आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिल सकें, यही जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो जब आपका workout खत्म होता है तो आप लोग क्या करते हैं? क्या आप बैठ जाते हैं या फिर लेट जाते हैं या फिर आप पानी पीते हैं? तो फ्रेंड्स, ज्यादातर लोग ऐसा ही करते हैं और जल्दी जल्दी में अपने आउटफिट वगैरह चेंज करके जिम से चले जाते हैं, लेकिन ये काफी बड़ी गलती है। तो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं चीजों के बारे में जानेंगे जिन्हें आपको workout करने के बाद जरूर करना चाहिए। नंबर वन, हाइड्रेट, यानी एक्सरसाइज के बाद सही मात्रा में पानी पिएं, क्योंकि एक्सरसाइज करते हुए आपकी बॉडी से काफी ज्यादा पसीना निकलता है, जिससे आपके शरीर में पानी की कमी होने लगती है। और एक्सरसाइज के बाद पानी पीने से पानी आपके मसल्स पर ही लगता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपके मसल्स लगभग सत्तर परसेंट पानी से और तीस परसेंट प्रोटीन और दूसरे न्यूट्रिएंट्स से बने होते हैं। इसीलिए workout के बाद पानी पीना काफी जरूरी होता है और पानी आपकी बॉडी में सभी मेटाबॉलिक फंक्शंस को मेंटेन रखने में मदद करता है। अगर आप सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट एक्सरसाइज करते हैं तब आप नॉर्मल पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पैंतालीस मिनट या एक घंटे एक्सरसाइज करते हैं तब आपको हम सलाह देते हैं नारियल पानी पीने की, क्योंकि नारियल पानी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स और सॉल्ट होता है जो आपको रिकवरी करने में मदद करता है। वैसे नारियल पानी अगर आप नहीं पी सकते तो नॉर्मल पानी तो आपको जरूर ही पीना चाहिए। नंबर दो, स्ट्रेच इट आउट। तो देखिए, workout करना काफी अच्छा होता है, लेकिन अगर आप workout करने के बाद अपनी बॉडी को स्ट्रेच नहीं करते तो workout करना आपके लिए भारी पड़ सकता है। अगर आप workout के दौरान कार्डियो एक्सरसाइज परफॉर्म करते हैं तब आपको workout के बाद स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज जरूर ही करनी चाहिए, क्योंकि workout के बाद ये आपके नर्वस सिस्टम और हार्ट रेट को नॉर्मल और शांत करने में काफी मदद करता है। फ्रेंड्स, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज परफॉर्म करने से सबसे पहले आपकी हार्ट बीट नॉर्मल हो जाती है, दूसरा इसे करने से आपका ब्रेन शांत हो जाता है और तीसरा स्ट्रेचिंग करने से आपकी बॉडी में रेड ब्लड सेल्स फ्लो भी बढ़ जाता है। तो इसीलिए आपको workout करने के बाद स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज जरूर परफॉर्म करनी चाहिए, इससे आपकी बॉडी में इंजरी होने का खतरा भी कम हो जाता है। नंबर तीन, take care of inflammation. Friends, जब एक्सरसाइज करते हुए आपकी मसल्स डैमेज होती हैं तब अक्सर आपकी बॉडी पर स्वेलिंग या सूजन आ जाती है, इसीलिए आपको workout के लगभग आधे घंटे बाद आइस बाथ लेना चाहिए या फिर नॉर्मल पानी से आपको नहा लेना चाहिए, जिससे आपकी बॉडी और मसल्स रिलैक्स होते हैं और workout पोस्ट रिकवरी में भी आपको काफी मदद मिलती है। नंबर चार, ईट सम प्रोटीन। अगर एक्सरसाइज के बाद कुछ चीज आपको स्नैक्स में लेनी चाहिए तो वो है प्रोटीन, और अगर आपको इसके अलावा कुछ लेना भी है तो आपको उसको प्रोटीन लेने के बीस से तीस मिनट बाद ही लेना चाहिए, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करके अपने मसल सिंथेसिस को ब्रेक करते हैं और प्रोटीन शेक या फिर कोई दूसरा प्रोटीन वाला फूड आप लेते हैं तब आपकी बॉडी में प्रोटीन ज्यादा अच्छे तरीके से लग पाता है। इसके अलावा ये एक्सरसाइज के दौरान हुई कोई छोटी मोटी इंजरी को भी रिकवर करने में मदद करता है। और प्रोटीन के लिए आप एग्स, फिश, नट्स या फिर प्रोटीन शेक का इस्तेमाल कर सकते हैं। और प्रोटीन लेने के पंद्रह से बीस मिनट बाद आप कार्बोहाइड्रेट्स और हेल्दी फैट्स का इस्तेमाल अपनी डाइट में कर सकते हैं। और अगर आप मॉर्निंग में workout करते हैं तब आप एक्सरसाइज के बाद प्रोटीन स्मूदी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो लोग इवनिंग में workout करना पसंद करते हैं वो post workout में चिकन ब्रेस्ट या फिर पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि अपनी मसल्स को तेज़ी से गेन करने के लिए आपको प्रोटीन की काफ़ी ज़रूरत होती है। प्रोटीन एक्सरसाइज के बाद आपकी बॉडी में खोई हुई एनर्जी को वापस लाने में भी मदद करता है। नंबर पाँच, लिसन टू your body. दोस्तों, हम सब की बॉडी अलग अलग तरह की होती है और हमारी बॉडी की ज़रूरत भी अलग अलग तरह की होती है। अगर आप एक्सरसाइज करके ज़्यादा थक जाते हैं या फिर एक्सरसाइज करने के बाद आप थकते नहीं हैं तो ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है और हो सकता है कि आपको post workout में हैवी मील लेकर ज़्यादा बेहतर रिजल्ट्स मिलते हों और या फिर ज़्यादा हैवी ना खाकर भी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल जाते हों। और ऐसा इसीलिए है क्योंकि हर किसी की बॉडी अलग अलग तरह की होती है। तो आप इस बात को देखें कि post workout की कौन सी डाइट और कितनी डाइट लेकर आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं और फिर जब आपको पता चल जाए कि post workout की कौन सी डाइट और कितनी डाइट लेकर आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं, तब आपको बस उसी डाइट को फॉलो करना है। नंबर छह, चेंज योर क्लोथिंग। तो फ्रेंड्स, एक्सरसाइज के बाद अक्सर लोग डायरेक्ट अपने ऑफ़िस या किसी काम पर जाते हैं या फिर अगर आप अपने घर वापस भी आते हैं, तब भी एक्सरसाइज के बाद आपको अपने कपड़ों को बदल लेना है, क्योंकि जिन कपड़ों में आप workout परफॉर्म करते हैं, उनमें काफ़ी बैक्टीरिया लग जाते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज के दौरान आपकी बॉडी से काफ़ी स्वेट यानी पसीना निकलता है। इसीलिए अगर आप एक्सरसाइज करने के बाद डायरेक्ट ऑफ़िस जाते हैं, तब आपको अपने जिम बैग में ही अपने ऑफ़िस जाने वाले कपड़े ज़रूर रखने चाहिए और workout करने के कुछ देर बाद शॉवर लेकर आप डायरेक्ट ऑफ़िस जा सकते हैं, या फिर अगर आप अपने घर पर जाते हैं, तब कुछ देर रिलैक्स करने के बाद आप नहाकर अपने कपड़े ज़रूर चेंज कर लें, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते तब आपकी स्किन पर इन्फेक्शन हो सकता है और जो लोग दिन भर जिम के कॉस्ट्यूम में ही घूमते रहते हैं, उनके अंडर आर्म से काफ़ी बुरी स्मेल आती है, जिससे लोग उन्हें इग्नोर करने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारे ज़रूरी काम आपको workout करने के बाद ज़रूर करने चाहिए। उम्मीद है आपको आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। इसी तरह की फिटनेस रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Bye friends, take care.